नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल डिफेंस नॉलेज में जी हाँ दोस्तों भारत एक और बहुत ही बड़े परिछड को अंजाम देने जा रहा है और ये टेस्ट भारत को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देने वाला है दूसरा दोस्तों भारत के लिए ऐसे हत्यार बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो चुके है क्योंकि दोस्तों भारत को विस्गुरू बनना है और भारत अगर विस्गुरू बनेगा तो इन्ही हत्यारों की वज़े से बनेगा क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही जादा एहम रखते हैं भारत को सुपर पावर बनाने में और भारत के दो परोसी दुस्मन चाइना पाकिस्तान के लिए बिल्कुल ये आप मान लीजिए की सुदरसन्चक्र का काम करने वाले हैं बैर भारत इस भारत के टेश्ट भी करने जा रहा हैं बस दो चार दिन के अंदर ही दोस्तों में आज मैं आप लोग इसाथ्यार के बारे में बताने वाला हूँ वीडियो सुरू करने से पहले आप लोग से छोड़ी से रिक्ष्ट है अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आया हो तो नीचे रेट कलर का सब्सक्राइब को वटन है जाए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वेल आइकन पे प्रस कर लेना ताकि हमारी वीडियो अब तक सबसे पहले पहुं सके तो दोस्तो बिना कुछ देर को वीडियो को करतें स्टाइट दोस्तो आज भारत दुनिया के तमाम देसों से हथ्यार को खरीटता है और यहां तक कि दोस्तो वो इतने ज़्यादा महंगे होते हैं भारत का जो रख्षा बजट है वो डगमगाने लगता है ऐसे में दोस्तों भारत अप सुदेशी रूप से एक ऐसे हत्यार को डेवलप करके परिछड करने जा रहा है जो कि वाकई में काफी जादा अच्छा है दोस्तों इस हत्यार का नाम है XR-SAM Missile Defense System Extender Range Surface to Air Missile Defense System ऐसे में दोस्तों यहाँ पे एक अलर्ट जारी किया गया है 380 किलो मीटर तक का अब्दुल कलाम आइज लैंड पर जो कि दोस्तों यहाँ पे काफी लोग यह अंदाजा लगा रहे हैं कि यहाँ पे XR-SAM Missile Defense System का परिछड होना है ऐसे में दोस्तों यह माना भी जा सकता है XR-SAM Missile Defense System का यहाँ परिछड हो सकता है क्योंकि दोस्तों XR-SAM Missile Defense System पे भारत काफी दिन से काम कर रहा है और अब जाके यह काम कंप्लीट हो चुका है और लगभग 90% यह उमीर लगा जाती है कि यहाँ पे XR-SAM Missile Defense System का ही परिछड होना है क्योंकि दोस्तों आप लोगगो पता होगा कि भारत जो दूसरे देशों से Missile Defense System खरीता है जैसे अभी हाली में रसिया से S-400 को भारत ने खरीदा है ऐसे में दोस्तों रसिया का जो S-400 है काफी जादा महगा Missile Defense System है और भारत का जो XR-SAM Missile Defense System बनके तयार होगा वो काफी जादा कम प्राइस में बनके तयार होगा यहाँ तक कि दोस्तों आप मान सकते हो कि रसिया के एक S-400 में भारत का जो XR-SAM है वो कम से कम 4 बन सकते है तो ऐसे में इस चीज का बिल्कुल आप अंदाजा लगा सकते हो कि भारत का जो XR-SAM Missile Defense System है वो काफी जादा सस्ता होने वाला और दोस्तों इसमें जो लगने वाली Missile है उनकी रेंज 350 किलो मीटर तक है वही पर रसिया के S-400 में लगने वाली Missile की रेंज 400 किलो मीटर तक है तो भारत दीरे-दीरे 400 किलो मीटर रेंज वाली Missile भी इसमें फिट कर देगा और दोस्तों जिस दिन इसका सफलता पूरवक परिछड़ हुआ और सेना में सामिल हो गया यकीनां दोस्तों चाइना पर भारत एप हासित कर लेगा क्योंकि दोस्तों जो S-400 भारत के पास आ रहा है वो पहले सी ही चाइना के पास में ऐसे में भारत का जो XR Sam Missile Defense System होगा वो चाइना के पास नहीं होगा और चाइना उसकी कमिया नहीं निकाल पाएगा जिसकी वज़े से चाइना बहुत ही ज़्यादा डरडर के कोई भी हत्यार अगर भारत में भेजना भी चाएगा हमले के बहुत ही ज़्यादा सतरकता से भेजेगा लेकिन दोस्तों आप लोग को XR Sam Missile Defense System को लेकि क्या लगता है नीचे कमेंट्स बॉक में जाके कमेंट्स कर दीजे वीडियो समाप्त करने से पहले आप लोग से छोटी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो नीचे रट कलर का सब्सक्राइब को बटन है जाए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और वेलाकेन पर प्रस कर लेना ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंश सके तो बिना कुछ देर कोई दोस्तों करते हैं वीडियो को समाब तो चलते हैं मिलते हैं नेसे वीडियो में चैहे हिंद चैहे भारत